आज लेटिचर का फर्स लेसन याणी पोएम पुडाने जा रहा हूँ आप लोग देखें लेसन है इंडियन वीवर्ड्स इंडियन वीवर्ड्स भारती ये जुलाहे वीवर्ड्स माने जो कपड़ा बुनते हैं उनको जुलाहत आ जाता है और इसलिए हमारी कालपी में ये जुलेटी नाम फेमस है क्योंकि यहाँ कपड़ा बुनने वाले थे इसलिए इनका नाम वीवर्ड्स यानि जुलाहे भारती ये बीवर्स जुलाहे से बना जुलाइटी सब्दर सरोजिन आइड़ोस के लेखक है पोएम देखिए बीवर्स बीविंग एड ब्रिक ओफ डे बुनकर बुन रहे हैं ब्रेक ओफ डेव सुबा है सुबा है तड़के कपला बुनने वाले कपला बुन रहे हैं तो कभी अत्री सरोजिन आइड़ोस उनसे पूछती है वाई डू यू भीवर्स गार्मेंट सोगे इतना सुन्दर गेवर्स इतना सुन्दर कपला तुम क्यों बुनते हो बिलू एज दा बिंग ओफ ए हलकाइन वाइल्ड जंगली हलकाइन एक पक्षी होता है सुन्दर जिसे नीलकंट हम लोग कहते हैं नीलकंट के पंकों की तरह नीला वस्त इतना सुन्दर तुम क्यों बुनते हो तो जुलाहा उतर देता है वी बीव दा रोप्स अफ ए निव बॉर्ण चाइड़ एक छोटे बच्चे के लिए जो अभी जन्मा है उसके लिए बिनते हैं देखिए कविता में तीन पेरगराप हैं पहला सुबह इसके बाद दो पहर इसके बाद साम चाहे इस प्रकार कहिए बच्चे का जन्म होता है फिर जवान होता है इसके वाद प्रद बिर्दावस्ता यानि तीनों पन इसमें दिखाए गए हैं आप देखिएगा तो पहला फिर से एक बार बुनकर सुबह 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 कपड़ा बन रहा है कभी अत्री उससे पूचती है कि इतना सुंदर कपड़ा ये जंगल में रहने वाले नील कंड के पंखों की तरह नीला ये तुम क्यों बिनते हो तो जुलाहा उतर देता है कि हम एक नए जन्में बच्चे के रॉप्स के लिए अर्थात ओढ़ने के लिए उसको हम ये बिन रहे हैं वीवर्स बीविंग एट फाल आफ नाइट और इसके बाद फिर ये रात का समय हो गया ये रात में भी बिन रहा है वीवर्स जुलाहा ये रात के समय कपड़ा बुन रहा है तो कभी अत्री पूछती है इतना चमकदार कपड़ा तुम क्यों बुनते हो लाइक दफ पिलम्स ऑफ पिकाउक परपिल एंड ग्रीन अब यहां मोर के पंखों की तरह है परपिल और ग्रीन यह बैगनी और हरा रंग बताए गया मोर के पंकों की तरह बैगनी और हरा रंग का क्यों बिनते हो तो ये जुलाहा उतर देता है बीबीब दा मेरिज बेलो भी कुईन हम एक रानी के मेरिज साधी के घूंगट के लिए अरता जिसे हम साधी में पहनने वाला बसर कहते हैं उसके लिए बुन रहे हैं जिसे साल है साल रानी के घूंगट के लिए हम एक साल बिन रहे हैं यहाँ यह साधी की बात आ गई तो यह है जवानी का समय है बच्पन जवानी इसके बाद वीवर्स वीविंग सॉलमन एन इस्टेल एक बार फिर से इस परग्राप को वीवर्स वीविंग एट फाल आफ नाइट रात में जब जुलाह बिन रहा है कपड़ा वाई उडू वीवे गार्मेंट सो ब्राइट कवित्री पूशती है कि इतना चमकदार कपड़ा तुम क्यों बिनते हो लाइक दा पिलम्स ओपीकॉक पर्पिल एंड ग्रीन मोर के पंकों की तरह बैगनी और हरे रंग का ये चमकदार बस्त तुम क्यों बिनते हो वी वी विदा मेरिज वे लॉग कोईन तो गुनकर उत्तर देता है कि हम एक रानी की साधी होने वाली है उसके लिए औरनी के लिए हम ये बस्त बिनते हैं अगला और लास्ट पैरा है वीवर्स वीविंग स्वलमन एंड इस्टिल जुलाहा दुखी सांत स्वलमन मने दुखी होकर के स्टिल सांत बिलकुल कबड़ा बिन रहा है वाट डू यू वेव क्या बिनते हो इन दह मूनलाइट जिल इस सांत ठंडी चांदनी रात में ये कपड़ा तुम क्यों बिनते हो वाईट है जे फीटर एंड वाईट है जी अदग्लावड बादलों की तरह सफेद पंखों की तरह सफेद ये कबस्त तुम क्यों मिन रहे हो वी बीब ए डेड मैंस फ्यूरल स्राउड हम एक मिर्ट बेक्ति के कफन के लिए ये कफ़ड़ा बिनते हैं यानि बच्चा पैदा हुआ बड़ा हुआ उसकी साधी हो गई इसके बाद मिर्ट हो गया तीन स्टेज होती है उपर वाले पैराग्राफ में बताय गया था कि हम चमकदार ये सुंदर कफड़ा बिन रहते हैं बच्चे सुंदर होते हैं इसके बाद चमकदार साधी में और चमका जाती है इसलिए बाद पर सांत स्टिल सफेद माने कफन के लिए तो ये तीन परगर आप थे और इनके तीनों का आपको अर्थ लिख लिजेगा अर्थ लिखना है और पोएम भी आपको लिखनी है एट लाइन पोएम की याद भी करनी है इस सरोजनीन आइड़ी इसकी राइटर है ये लिखना है आपको नेक्स टन पर फिर नेक्स बढ़ाऊंगा तब तक के लिए इस्टे होम एंड सेफ तैंक यू